जय श्री कृष्ण मित्रों मित्रों आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 5 जुलाई 2022 मंगलवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज शुभ ग्रहों की दृष्टि व भगवान हनुमान जी की कृपा से आज 12 में से पांच राशि वालों को कार्य क्षेत्र में अद्भुत सफलता मिलेगी। इन पांच राशियों में आज है मेष, कर्क, कन्या, वृश्चिक और धनु राशि वाले लोग। वहीं अन्य राशियों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा। तो मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो आज आषाढ़ मास शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि है, मंगलवार का दिन है। आज दिन की शुरुआत पूर्वा फाल्गुनी नक्षत्र से होगी और सिंह राशि में चंद्रमा का संचरण होगा। आज सूर्योदय प्रातःकाल पाँच बज के अट्ठाईस मिनट पर होगा और सूर्यास्त शाम के सात बज के बाईस मिनट पर होगा। आज राहु काल अपराह्न काल तीन बज के चौपन मिनट से आरंभ होकर के सायंकाल पाँच बज के अड़तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। तो आज राहु काल के दौरान आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य शुरू नहीं करें। इस समय अवधि में किसी भी नई वस्तु की खरीदारी करने से भी बचें। आज दिशा शूल रहेगा उत्तर दिशा में। तो आज के दिन आप उत्तर दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ नहीं करें। उत्तर दिशा की यात्रा से भी आप बचें। यदि यात्रा करना आज आपके लिए अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की श्रद्धापूर्वक पूजा आराधना करके या इष्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक से अधिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं। और आज का सर्वश्रेष्ठ अतिश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा प्रातःकाल ग्यारह बज के सत्तावन मिनट से आरंभ होकर के दोपहर बारह बज के तिरपन मिनट तक सर्वश्रेष्ठ व शुभ मुहूर्त रहेगा। इस मुहूर्त में आप कोई भी शुभ मांगलिक व नया कार्य आरंभ कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं तो इस श्रेष्ठ मुहूर्त में आप कर सकते हैं। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशि के अनुसार क्या खास उपाय करना चाहिए जिससे कि दिन आपका शुभ रहे और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिले। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज मेष राशि वालों को घर से कुछ मीठा खाकर के निकलना चाहिए। इससे सफलता का स्तर अन्य लोगों की तुलना में बेहतर होगा। पैसों से जुड़े बड़े फैसले आपको सोच समझ करके आज लेना चाहिए और किसी अज्ञात व्यक्ति के साथ व्यवहार करते समय सावधानी बरतें। खुद को आराम देने के लिए समय अवश्य निकालें। अपने काम को अपने परिवार के समय में बाधा नहीं बनने दें। शैक्षणिक कार्यों में रुचि बेहतर होगी। व्यापारियों को लाभ होगा। आर्थिक लाभ के योग बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी।
तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को फल का नैवेद्य अर्पित करें, लाल पुष्प चढ़ा करके ओम अंजनी सुताय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन खुशियों के साथ व्यतीत होगा। अपनी प्रतिभा से लोगों को प्रभावित कर पाएंगे और आप सूझबूझ से काम लेंगे तो अतिरिक्त धन प्राप्त कर पाएंगे। समाज में एक्टिव लोगों को दूसरे की मदद करने में आनंद आएगा। आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा और आप कुछ महत्वपूर्ण संबंध स्थापित कर पाएंगे और आपके उपन्यास और विचार और कार्यशैली की सराहना हो सकेगी। आज आपको भाग्य का साथ पैंसठ प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के समक्ष शुद्ध घी का दिया जला करके दूध का नैवेद्य अर्पित करें, लाल पुष्प चढ़ा करके श्री रामदूताय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है mithun. mithun राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज के दिन अपने पसंदीदा काम करने का अवसर आपको मिलेगा। अपने विचारों से दूसरों को सहमत करने में आप काफी सफल रहेंगे। परिवार के बड़ों को धन लाभ के योग बनेंगे। सूझबूझ की कमी से अच्छे अवसर आप गंवा सकते हैं, इसलिए सतर्क रहें। नौकरी पेशा लोग कार्यस्थल पर अपने कार्य और कर्तव्य निष्ठा के लिए उचित प्रशंसा और सम्मान प्राप्त कर सकेंगे। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में लगेगा। आज अच्छी ऊर्जा आपके अंदर रहेगी। आर्थिक लाभ प्राप्त करेंगे। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात गंध पुष्प अक्षत के द्वारा हनुमान जी महाराज का पूजन करें। पंचमेवा का नैवेद्य लगा करके ओम पवन पुत्राय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है kark. kark राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। दैनिक कार्यों में आपको सफलता मिलेगी। दूसरों पर से ध्यान हटा करके अपने ऊपर फोकस अधिक रखें। आपको अचानक कहीं से धन लाभ के योग बन सकते हैं। जो लोग कंस्ट्रक्शंस का कार्य कर रहे हैं उन्हें कोई बड़ा फायदा मिल सकेगा। यदि आप अधिकारियों के साथ विवाद आदि से बचे रहे तो व्यावसायिक क्षेत्र में अच्छी प्रगति प्राप्त करेंगे। आपके दुश्मन आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है।
शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को पंचमेवा का भोग अर्पित करके ओम हम हनुमते नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज काम का बोझ ज्यादा हो सकता है। व्यापार व्यवसाय में मार्केटिंग संबंधी कार्यों में अपनी ऊर्जा को लगाए रखें। आर्थिक स्थिति मजबूत होने से भूमि, भवन, प्रॉपर्टी आदि का लाभ मिल सकेगा। सीनियर्स आपके किसी काम से संतुष्ट रहेंगे। आप स्वयं के लिए यश और सम्मान अर्जित कर पाएंगे। आपके काम और व्यवसाय में सकारात्मक परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को हलवे का भोग अर्पित करके ओम महावीराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कन्या। कन्या राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन बहुत ही अच्छे परिणाम देने वाला है। लोगों के प्रति आपकी निकटता बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में अच्छे विकल्प की तलाश पूरी हो पाएगी। बिजनेस में मिले नए कॉन्टेक्ट से आपको फायदा मिलेगा। प्रेम प्रसंग में युवाओं को सफलता मिलेगी। आपकी निजी जिंदगी में सब कुछ आपके लिए अनुकूल रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ छियासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी के समक्ष शुद्ध घी का दिया जला करके ऋतु फल का भोग अर्पित करें, लाल पुष्प चढ़ा करके श्री रुद्रा अवताराय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगले राशि है तुला। तुला राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए ठीक ठाक रहेगा। आपके काम को नई पहचान मिल सकेगी। आज रणनीति बना करके निवेश करेंगे तो सफलता मिलेगी। कीटनाशक का कारोबार करने वालों की बिक्री अधिक होगी और कैरियर के मामले में युवाओं को बड़ी सफलता मिल सकेगी। आप कुछ धार्मिक कार्यों में संलग्न हो सकते हैं, जिसके कारण आपकी सामाजिक लोकप्रियता बढ़ेगी। आज आपको भाग्य का साथ 80 प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दो है।
शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को ऋतु फल का भोग अर्पित करके ओम मारुति नंदनाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है वृश्चिक। वृश्चिक राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए मध्यम फलदायी रहेगा। घर वालों के सहयोग से कोई नया काम शुरू कर पाएंगे। बिजनेस में मार्केटिंग संबंधी कार्यों को आज ज़्यादा महत्व दें, इससे आपको लाभ होगा। आर्थिक संदर्भ में धन की रुकावट आपके असंतोष का कारण आज हो सकती है। धन भौतिक संसाधनों को संगठित करने में व्यय हो सकता है। आज खर्च पर थोड़ा सा नियंत्रण रखें। आज आपको भाग्य का साथ इक्यासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को मिठाई का भोग अर्पित करके लाल पुष्प चढ़ावें। ओम केसरी नंदनाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है धनु। धनु राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए उत्तम फलदायी होगा। कलात्मक कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। धन का निवेश करने के बारे में सजिंदगी से विचार करें। प्रतियोगिता में हिस्से हिस्सा लेने वालों के लिए दिन मिश्रित परिणाम देने वाला हो सकेगा। व्यापार व्यवसाय में लाभ कमाने के लिए आज आपको यात्रा के योग बन सकते हैं। आज व्यापारियों को विशेष मुनाफा मिल पाएगा। आज आपको भाग्य का साथ पंचानवे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है। शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को कच्चे दूध का नैवेद्य अर्पित करें, लाल पुष्प चढ़ावें, श्री राम दूताय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। आपको अचानक धन लाभ भी हो सकेगा। खिलौना का कारोबार कर रहे लोगों को लाभ मिलेगा। युवाओं को बेहतर नौकरी की तलाश रहेगी। आप अपने व्यवहार में अत्यधिक सफल रहेंगे। ग्राहकों के साथ स्थायी संबंध बना पाएंगे। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो ऑफिस में सहकर्मी आपकी मदद के लिए तैयार रहेंगे। आज आपको भाग्य का साथ नब्बे प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक दस है। शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को पंचमेवा का नैवेद्य अर्पित करके लाल पुष्प चढ़ावे और ओम पवन पुत्राय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा। आज भाग्य का समर्थन आपको मिलेगा। आपकी उदारता लोगों को पसंद आएगी। धन लाभ के अवसर मिलेंगे। कोर्ट कचहरी के मामले आपके पक्ष में रहेंगे। नौकरी पेशा लोगों का किसी सहयोगी से विवाद हो सकता है, सतर्क रहें। व्यावसायिक चीजें सुचारू रूप से चलेगी, आपको अच्छी प्रगति मिलेगी। आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। आर्थिक लाभ के प्रबल योग बनेंगे। आज आपको भाग्य का साथ पिचासी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक चार है। शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को सिंदूर का चोला अर्पित करके ऋतुफल अर्पित करें। श्री राम भक्ताय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। अगली राशि है मीन। मीन राशि वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज का दिन लाभ कमाने के लिए बेहतर दिन है। मनचाहा काम मिलने से आप संतुष्ट रहेंगे। रुपए पैसे के लेन देन में सावधानी बरतें। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में आपको सफलता मिलेगी। रोजगार की दिशा में प्रगति होगी। अगर आप उच्च अध्ययन या नौकरी आदि के लिए विदेश या दूर जाना चाहते हैं तो आपको सफलता मिल सकेगी और आप कुछ प्रभावशाली लोगों से मिल पाएंगे। आपका मन धार्मिक कार्यों में अधिक रहेगा जो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। आज आपको भाग्य का साथ अस्सी प्रतिशत प्राप्त होगा। आज आपका भाग्यशाली अंक छह है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज के दिन कार्य में विशेष सफलता पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान हनुमान जी को मिठाई का नैवेद्य अर्पित करके लाल पुष्प चढ़ावें। ओम केसरी नंदनाय नमः इस महामंत्र का जाप करें। ऐसा करने से कार्य में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।